नगर परिषद क्षेत्र के चौधरी वार्ड नगर परिषद कॉलोनी में दो बड़े स्वस्थ पेड़ों को नगर परिषद की अनुमति से सभी नियमों को ताक पर रखते हुए काट दिया गया है।
पेड़ को काटे जाने का उचित कारण नगर पालिका वृक्ष अधिकारी के पास नहीं है। पेड़ काटते समय नगर पालिका का कोई अधिकारी या कर्मचारी मौजूद नहीं। यदि शहर में किसी भी पेड़ को काटा जाना है तो वृक्ष प्राधिकरण समिति के सभी सदस्यों को नगर परिषद से रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए कहा जाता है, उसी के अनुसार निर्णय लिया जाता है। हालांकि पर्यावरण संरक्षण एजेंसी ने कहा है कि एनपीए की कार्यप्रणाली पर संदेह है, क्योंकि इस मामले में परस्पर वृक्षों की कटाई हुई है। हाउस टैक्स का भुगतान करते समय ट्री टैक्स भी लगाया जाता है, लेकिन आज तक पेड़ पौधे लगाने पर कभी खर्च नहीं किए गए। लेकिन हिंगनघाट में तस्वीर यह है कि इस फंड का इस्तेमाल पेड़ काटने के लिए किया जा रहा है। इस संबंध में कल नगर पालिका के मुख्य अधिकारी और उप विभागीय अधिकारी को ज्ञापन दिया गया। पदाधिकारियों ने कहा है कि वह इस मामले में मुख्यमंत्री से बात करेंगे। आशीष भोया सोसाइटी के अध्यक्ष मनीष देवड़े, वृक्ष प्राधिकरण समिति के सदस्य और पार्षद गोपाल मांडवकर, नितिन क्षीरसागर, राहुल सिंगरू, देवा पड़ोले, गौरव जमुनकर, राकेश झाड़े, दिनेश वर्मा इस वक्त मौजूद थे। हिंगनघाट से रवि योनौरकर की रिपोर्ट।